हेलो फ्रेंड्स, आज हम इसके अंदर स्टेडी करेंगे कि अगर हमने कांपनी सेट अप करनी है तो उसके लिए हमें क्या प्रोसेस जो है अडॉप्ट करना पड़ता है सबसे पहले क्या होता है कि जब पर्मोशन सबसे पहले जो स्टेप एट आइस्दिव पर्मोशन पर्मोशन का मतलब होता है कि जब पर्मोटर के दिमाग में ये आईडिया आता है कि मैंने यह opportunity अवैलेबल है मैंने इसको company form में setup करना है फिर उसके basis पे वो अंदाजा लगाता है कि मुझे total funds कितने चाहिए, resources कितने चाहिए, ठीक है तो इसको हम promotion कहते हैं, promotion may be defined as the process of organizing and planning the finance of a business enterprise under the corporate form, कि अगर हमने company की अंदर अपना business जो है setup करना है, तो हमें total funds की requirement किया है, और कितने resources हमें उसके अंदर चाहिए, और promotion को हमें ऐसे भी define कर सकते हैं, देखो सबसे पहले discovery of the business opportunity, कई बार क्या होता है कि हमें लगता है, कि यह opportunity अच्छी है, government इस पे कोई rebate दे रही है, यह लोगों की requirement है, तो हमें इस तरह का business जो है setup करना चाहिए, उसके बाद हम देखते हैं कि उसकी लागत क्या आएगी, हमें उसके अंदर property कितनी चाहिए, कितने funds चाहिए, क्या management ability चाहिए, क्योंकि यहाँ पर जब भी हम business जो है setup करते हैं, तो उसके पीछे जो motive होता है, profit कमाना है, promotion may be defined as the discovery of the business opportunity and subsequent organization of funds, property and managerial ability into business concern for the purpose of making profit there from. अब देखो stages of promotion के अंदर हम देखते हैं, first जो है देखो discovery of an idea, यहाँ पे देखो हमें जो promoter है, उसके दिमाग में आता है, कि यह चीजों की logo के अंदर requirement है, यह जो already established player है, यह इनकी requirement को पूरा नहीं करें, उसके अंदर यह defect है, तो वहाँ पे उसको लगता है कि opportunity exist करती है, और उसके बाद जो promoter है, देखो वो assess करता है, कि जो मेरे दिमाग में idea है, उसकी feasibility क्या है, viability क्या है, देखो अगर मैं यह unit लगाता हूँ, तो इसकी total demand जो है, अगर यह product मैं manufacture करता हूँ, तो total demand कितनी है, जो already लोग पहले से जिनके unit established है, वो उस demand को कितना पूरा कर रहे ह total potential कितना है, अगर मैं manufacture करता हूँ, मैं supply करता हूँ, तो मेरा अपना share कितना होगा, फिर उसको यह देखना पड़ता है, कि मुझे total कितना fund चाहिए, fixed asset के अंदर कितनी investment है, business को चुलाने के लिए working capital के अंदर कितनी investment है, power क्या चाहिए, labor क्या चाहिए, raw material क्या चाहिए, machinery क्य चाहिए, किस जगा पे अपना manage, अपना plant अपना set up करना है, किस तरह की technology चाहिए, तो वो हर angle से जो है project की viability को check करता है, technical angle से check करता है, financial angle से check करता है, demand angle से check करता है, क्या यह viable है या नहीं है, viable का मतलब है कि क्या उसके अंदर potential demand है, क्या वो potentially profit generate कर पाएगा या नहीं कर कि जब वो unit set up करता है, तो naturally देखो उसको इसके अंदर ये भी देखना पड़ता है, कि मैंने किस जगा पे, क्योंकि जो site होती है, that is also very important, बहुत सारे factors उसको देखने पड़ते हैं, किस तरह की plant and machinery मुझे चाहिए, किस तरह की capacity चाहिए, फिर वो देखता है कि raw material कहां से available requirement देखता है, कितना हिस्सा debt का होगा, कितना हिस्सा output का होगा, ठीक है, और कहां कहां से उसने, कितना fund, जो है, कहां से arrange करना है Capital structure के अंदर portion देखता है, कितना हिस्सा debt का है कितना हिस्सा equity का है क्या short term sources है क्या long term sources है तो promotion के अंदर जो है वो सारी चीजों को जो है assess करता है अब हम देखते हैं कि जो promoter है उसके functions क्या है देखो जो promoter है सबसे पहले देखो उसी के दिमाग में idea आता है कि मैंने business जो है setup करना है और उसके basis पर वो investigation करता है viability को check करता है फिर देखो अगर company form में setup करनी है कि यह one person company है तो एक ही बंदा चाहिए बट अगर यह private limited company है तो यहाँ पर minimum two percent चाहिए public limited company है तो यहाँ पर minimum seven percent चाहिए फिर उसके बाद देखो company का नाम क्या रखना है registered office कहां पर setup करना है और share capital जो है equity issue करनी है preference share issue करनी है requirement क्या है किस तरह से broker और underwriter को नोगे point करना है ताकि share की form में पैसा जो है collect किया जा सके banker कहां bankers के पास जो अपना खाता खुलवाना है current account auditor कौन से point करने है legal advisor किसकी help रेनी है memorandum of association and article of association के अंदर जो है क्या provisions डालनी है उसारी चीज़े जो है promoter जो है सोचता है उसके functions होते हैं और देखो यहां पर जो promoter उसकी जिम्मेवारी होती है कि वो इसकी proper जो है registration कराए वहां से incorporation certificate ले अगर उसने IPO लेके आना है equity का या debentures का तो prospectus को publish करवाई उसकी registration करवाई और उसी तरह वो देखता है कि जो initial खर्चे होते हैं survey के या report बनाने के तो वो preliminary expenses का भी arrangement करता है और अगर वो IPOs वगरा लेके आता है तो क्योंकि उसमें यह होता है कि 90% जो है subscription जो है आनी चाहिए तभी जो है issue आ सकता है नहीं तो नहीं आ सकता तो यह सारे promoter के जो है functions होते हैं जो इसने perform करने होते हैं जब वो company को promote करता है अब हम देखते हैं कि promoter क्या होता है देखो promoter की ऐसे कोई definition नहीं है promoter जो है जिसके दिमाग में वो opportunity का idea आता है जो सोचता है कि लोगों को यह requirement है और यह individual भी हो सकता है firm भी हो सकती है association भी हो सकती है और देखो इन लोगों की जो है इसके अंदर वो advice लेता है जैसे advocates हो गया chartered accountant हो गया यह इसको unit जो है उसको establish करने के अंदर help करते हैं बट वो promoters नहीं होते क्योंकि promoter जो है उनकी help लेता है उनकी advice लेता है और promoter जो हम कह सकते है तब person who takes the risk जो यह लेता है कि मैंने company setup करनी है यह मेरा objective है और इस business को मैंने company form में run करना है और वो proper steps लेता है हर चीज को organize करता है हर चीज की requirement जो है उसको assess करते है उसका arrangement करता है तो हम promoter जो है वो person कह सकते हैं who undertakes to form a company with reference to give an object and set it going and take the necessary steps to accomplish that purpose अब हम देखते हैं कि features क्या है promoter के देखो जो promoter है जिसके दिमाग में यह idea आता है कि मैंने business को setup करना है वो investigation करता है हर angle से उसकी viability को check करता है फिर उसके बाद देखो funds की arrangement करता है material के arrangement करता है location को select करता है machinery का arrangement करता है और बहुत सारे document जैसे memorandum है article of association है और अगर IPO लेके आना है तो उसके लिए prospectus वगरा सारी चीज़े जो है वो arrange करता है उसकी drafting करता है और legal जो advisors होते हैं उनकी help लेता है और company को register करवाता है और वहाँ से incorporation का certificate लेता है और funds जो है उसको वो various sources से arrange करता है ताकि company जो है उसको सचारू रंग से चलाया जा सके अब हम देखते हैं कि what is the कितने तरह के जो है promoters होते हैं तेखो जो professional promoters होते हैं इनका काम क्या होता है कि company को setup करते हैं जब company को setup करके उसके बाद जो है shareholders को दे देते हैं जब business शूरू हो जाता है तो इनका काम ही जो होता है company को setup करना होता है और second जो है original promoters होते हैं यह promotion के अंदर regular basis पे नहीं होते बट यह companies हैं उनको promote करते हैं और financing promoters होते हैं जो के funds प्रवाइट करते हैं और यहां पर जो managing agents होता है यह भी क्या होता है कि new company को float करते हैं और उसके बाद चो मैंश करने के जो है right जो है लेते हैं जब इसके वह board of directors बन जाते हैं तो यह various kind of promoters होते हैं जो basically क्या होता है कि company को promote करते हैं उसके बाद हम देखते हैं कि what is the ramen narration of promoter, देखो जो promoter उसके दिमाग में या आइडिया आता है कि मैंने business company form में set up करना है, उसारा कुछ arrange करता है, तो बदले में उसको क्या मिलता है, देखो यहां पर उसको total lump sum amount में दिया जा सकता है कि आपने company को promote किया है, company को set up किया है, और cash क form में भी हो सकता है, उसको share या debentures भी issue कि जा सकते है, और यह भी हो सकता है कि कोई वो property purchase करें और company को higher price पे sale करते हैं, यहां पर यह factors को disclose करना पड़ेगा, और कई बार यह भी होता है कि उसको commission भी दिया रहता है, और देखो जो promoter है, ठीक है, इसकी position क्या होते है, ना तो द अब हम देखते हैं कि what is the legal position of the promoter, ठीक है, यहां पर legal position जो है promoter की है, legal position of the promoters, यह promoter जो होता है, naturally, देखो, क्योंकि fiduciary relation होता है, fiduciary का मतलब होता है, ठीक है, क्योंकि company तो एक artificial person है, और company अभी existence में भी नहीं आई, ठीक है, तो इसलिए क्या है कि उसने कोई secret profit नहीं कमाना, अगर वो किसी transaction के अंदर कोई secret profit कमाता है, तो उसको वो company को वापस करना पड़ेगा, ठीक है, और यह भी नहीं है कि वो बिना बताए, अपनी property जो है company को ज़्यादा rate पे sale कर दे, तो अगर वहां से भी कोई profit कमाता है, तो वो भी उसको permitted नहीं है, और अगर अपनी property वो बेज सकता है, अगर वो company जो है, जो promoter ने contract किया है, उसके साथ cancel भी कर सकती है, और जो basically जो promoter ने contract किया है, उनका वो benefit ले सकती है, और promoter को जो है, वो damages के लिए sue कर सकती है, क्योंकि यहाँ पर promoter जो है, fiduciary उसका, क्योंकि ना तो वो trustee है, ना ही कोई agent है, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि, rights क्या है, देखो यह थी उसकी legal position, क्योंकि उसका fiduciary relation है, तो उसने कोई secret profit नहीं कमाना, ठीक है, और अगर कोई transaction company के बहाफ पर करता है, अगर उससे कोई profit होता है, तो उसने company को वापस करना है, और अब हम देखते हैं, promoter के rights क्या है, देखो promoter के rights यह होते हैं, कि यहाँ प payment आजाती है, तो काफी सारे promoters होते हैं, तो वहाँ पर उनको penalty लगती है, तो एक promoter pay कर देता है, तो बाकी promoter से dues अपनी collect कर सकता है, वेर more than one person act as a promoter of the company, one promoter can claim against another promoter, and compensation and damages which are paid by him, promoters are severally and jointly liable for untrue statement in the prospectus, और यहाँ पर देखो जो भी basically उसने company को set up करने के अंदर प्रिनमरी खर्चे के यह होते हैं, वो वसूल कर सकता है, पर यह director की discretion के उपर depend करता है, अगर vouchers हैं, और director जो इसको वापस देना चाहते हैं, तो वो करेंगे, और उसी तरह वो remuneration जो है, नमसम के अंदर भी receive कर सकता है, commission भी receive कर सकता है, मतलब यह company उसको share भी जो है, हम देखते हैं, कि what is the duty of the promoter, देखो, इसकी duty यह बनती है, कि कोई secret profit अगर किसी transaction के अंदर कमाता है, तो वो उसने बताना है, और अगर कोई property अपनी वो sale करता है, वहाँ पी material facts बताने है, और naturally वो company, क्योंकि वो trustee के रूप में काम कर रहा है, तो वहाँ पे company के hit को देखते है, या private arrangement है, तो वो उसको disclose करनी पड़ेगी, अब हम देखते हैं, कि liability क्या है, देखो, liability तो यह है, कि अगर कोई secret profit कमाता है, तो वो वापस करना पड़ेगा, अगर prospectus के अंदर वो कोई गलत लिखता है, कोई untrue statement देता है, तो वहाँ पे promoter जो होता है, compensation देनी पड़ेगी अगर किसी को उसकी वज़ा से lost damages होया, और उसी तरह के पर section 63 grounds प्रवाइड करता है, कि अगर miss statement है, गलत statement दी है, तो criminal liability भी है, और यहाँ पे promoter को जो है, two years की imprisonment भी हो सकती है, 5000 का fine भी हो सकता है, और यहाँ पे देखो, जो भी promoter जो है, contract करता है, क्योंकि company existence में नहीं आई तो उसकी personal liability होती है, जब तक वो contract, जो है, discharge नहीं किया जाते है, और देखो, यह भी नहीं possible कि promoter की death हो जाए, तो भी उसकी liability से रिलीव नहीं हो सकता, और अगर company, जो है, देखो, winding up के अंदर भी court, जो है, उसको अगर कोई breach of trust है, या उसने कोई fraud किया है, तो उसकी लिए जो है, ठहरा सकते है,